सितंबर की शुरुआत से बिहार में monsoon कम कमजोर रहा है। अगस्त में 260.3 मिलीमीटर वर्षा दर्ज की गई, जो सामान्य से चार फीसदी कम है। राजधानी पटना में 190.8 मिलीमीटर बारिश हुई है। उत्तर बिहार की बात करें तो वहां के कुछ जिलों में हल्की या मध्यम वर्षा और वज्रपात को लेकर नई चेतावनी जारी की गई है। देखिए, अगस्त का महीना बीत चुका है और सितंबर की एंट्री हो गई है। चार महीने में दक्षिण पश्चिम monsoon का अधिकांश समय अब बीत चुका है, लेकिन बिहार में monsoon की चाल जो है वो थोड़ी धीमी रही है। जून और जुलाई में तो monsoon ना के बराबर था। अगस्त में थोड़ी राहत जरूर मिली, लेकिन सितंबर में फिर बारिश की कमी देखने को मिल रही है। IMD के मुताबिक पूरे monsoon सीजन में अब तक बिहार में सामान्य से 25 फीसदी कम बारिश हुई है। IMD के मुताबिक अगस्त में सामान्य से कम बारिश हुई और सितंबर में यही स्थिति बनी हुई है। दक्षिण बिहार के जिलों में बारिश न के बराबर हुई, जबकि उत्तर बिहार में हल्की बारिश जो है उसको लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। IMD ने आज यानी सोमवार को किसी भी जिले में भारी बारिश की चेतावनी नहीं दी है। मौसम विभाग का कहना है कि monsoon कमजोर बना रहेगा, खासकर दक्षिण बिहार में। दक्षिण बिहार के किसी भी जिले में बारिश की संभावना नहीं है। बीते दो दिनों से उत्तर बिहार में दक्षिण बिहार के मुकाबले बारिश अधिक हुई है। सोमवार को उत्तर बिहार के कुछ जिलों में बारिश के साथ साथ वज्रपात की भी आशंका है। किशनगंज, सुपौल, अररिया और पूर्णिया में हल्की से मध्यम बारिश के साथ वज्रपात हो सकता है। वहीं पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज, शिवहर, मधुबनी, दरभंगा, समस्तीपुर और मुजफ्फरपुर में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। हालांकि राज्य के किसी जिले में कितनी देर तक बारिश होगी यह कहना अभी मुश्किल है। तो मौसम विभाग के मुताबिक monsoon की अक्षीय रेखा गंगानगर, गुना, दक्षिण उड़ीसा और छत्तीसगढ़ से होते हुए बंगाल की खाड़ी तक जा रही है। इसके असर से उत्तर बिहार के कुछ जिलों में बारिश हो सकती है। हालांकि बहुत अधिक बारिश की संभावना नहीं रहेगी। तो दक्षिण बिहार के सभी जिलों में बारिश जो है वो ना के बराबर होगी, लेकिन जैसा IMD ने बताया है उत्तर बिहार के कुछ हिस्सों में बारिश होते रहेगी। तो पूर्वी इलाके के कुछ जिलों में हल्की बूंदाबूंदी भी हो सकती है। तापमान में कोई खास बदलाव होने की उम्मीद नहीं है। और वहीं IMD ने बताया है कि अगले पाँच दिनों तक monsoon में कोई विशेष परिवर्तन नहीं होगा। बात करें राजधानी पटना की, तो पटना में भी बारिश न के बराबर होगी, लेकिन ठंडी हवाओं के चलते उमस और जो तपिश है, जो गर्मी है, उससे कुछ राहत राजधानी वासियों को जरूर मिलते रहेगा।